भोपाल में लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जारी जिसको देखते हुए भोपाल कलेक्टर ने आदेश जारी किया है अगर कोई बिना मास्क के बाहर निकलेगा उस पर F.I.R. दर्ज की जाएगी कलेक्टर ने बेवज़े बाहर घुम रहे लोगों पर कारवाई करने के निर्देश भी दिये है मध्यप्रदेश में इन दौर के बाद भोपाल में सबसे ज़्यादा कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है लेकिन आज भी लोग कोरोना के संक्रमण को गंभीरता से नहीं ले रहे लोग बेवज़े सड़कों पर बीना मास्क के घुमते नजर आ रहे है अब भोपाल प्रशासान इन पर सक्त हो गया है बोपाल कलेक्टर तरुन पितोडे ने पुलिस को इन पर कारवाई करने के आदेश दिये है पितोडे ने कहा जो भी बीना मास्क के बाहर निकलेगा उस पर एफाईर दर्ज की जाएगी पितोडे ने कहा बड़ी संख्या में लोग सड़कों पर बिना बज़य घुम रहे हैं लोग कोरोना को गंभीरता से नहीं ले रहें इन पर ततकाल कारवाई कर इनको जेल में भेजा जाए कोई भी विक्ती बिना मास्क के नहीं घुम सकता है इसके आदेश भी होएं कोई इसका उलंदन करता है तो इसके विरुद सकत कारवाई की जाएगी कहीं कहीं पे देखने में आता है कि कुछ लोग इसको लाइट लेते हैं और मास्क नहीं पहनते हैं पब्लिक में आप कहीं पे भी बिना मास्क के दिखेंगे तो आपके विरुद कारवाई होगी इसलिए मेरा आप सबसे नरूद है कि करपया मास्क पहन के ही चलें मास्क पहन के ही किसी विविक्ती से इंट्रेक्ट करना हो तो सोशल डिस्टेंसिं के साथ मास्क पहनते हैं पहनते हुए इंट्रेक्ट करना है आप देख रहे हैं तकल्नियूर